अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं कच्ची anjeer ka meetha। मार्केट में बहुत अच्छी अंजीर आ रही। शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। ये मैं ले ली एक किलो अंजीर। देखिए ये एकदम पकी हुई अंजीर है, कितनी लाल है। अब हम इसकी पीछे की डंडी इस तरह से काट लेंगे और अंजीर को बीच में से हाफ हाफ कर लेंगे। सारे अंजीर को हम इसी तरह से कट कर लेंगे। देखिए ये सारे अंजीर कट हो गए। अब हम एक बर्तन में 400 ग्राम पानी ले लें, 400 ग्राम शक्कर ले लेंगे और हम इसमें फोर एम, 400 ml पानी डाल देंगे। फ्लेम को ऑन कर लेना है। शक्कर को डिज़ोल्व करना है, इसका शीरा नहीं बनाना है। अब हम इसमें हाफ लेमन जूस डालेंगे। अब इसको अच्छे से डिज़ोल्व होने देंगे। देखिए ये हमारी शक्कर डिज़ोल्व हो गई। अब जो अंजीर हम काट के रखे थे वो अंजीर इसमें डाल देंगे। देखिए आप, बहुत अच्छा कलर है, एकदम पकी हुई अंजीर है, लाल। अब हम हाई फ्लेम पे इसको पकाएंगे। देखिए इस तरह से मिलाते रहना है हमको और हाई फ्लेम पे पकाना है, हिलाते रहना है। देखिए आप, इसका कलर छूट गया। मैं इसमें कलर नहीं डाली, आप चाहे तो कलर डाल सकते। इसका कलर ही माशाल्लाह बहुत अच्छा आया। मैं इसमें कलर नहीं डाल रही। देखिए इस तरह से इसको पकाते रहना है फुल फ्लेम पे। अब ये इसमें ही अंजीर हमारी गल जाती। शुरू में इसको फुल फ्लेम पे पकाना है 10 से 15 मिनट। उसके बाद फ्लेम को मीडियम कर देना है। अब मैं इसमें डाल रही 5 टू 6 drops vanilla essence. बीच बीच में इस तरह से इसको मिलाते रहना है। देखिए ये अंजीर गलना शुरू हो गई, आप देख सकते, और इसका पानी भी सूखना शुरू हो गया। अब हम इसमें डालेंगे 1 tbsp घी। इस स्टेज पे हमको घी डालना है। घी डालने से इसमें बहुत अच्छी शाइन आती है और टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा होता। अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। घी डालने के बाद ये देखिए इसमें अब थोड़ा सा पानी रह गया। हम 2 से 3 मिनट इसको पकाएंगे और फ्लेम को ऑफ कर देंगे। देखिए आप, अब मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दी। देखिए आप, इतना सा पानी रह गया, ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ा हो जाता, इसलिए मैं इतनी कंसिस्टेंसी रख के ऑफ़ कर दे रही। चलिए अब हम इसको डिश आउट करेंगे। बहुत ही मज़ेदार मीठा बन के तैयार हो गया। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, कमेंट करके बताइए मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।